नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत हमारे चैनल पर। प्रियंका गांधी वाड्रा बंगला छोड़ने के मूड में नहीं है। यहां तक कि अब सिफारिश भी की जा रही है कि प्रियंका गांधी वाड्रा जिस बंगले में रह रही हैं, जिस पर उनको नोटिस भेजा गया है, वो किसी और Congress के नेता के नाम पर अलॉट कर दिया जाए ताकि प्रियंका गांधी वाड्रा वहां पर रह सकें। लेकिन जब ये खबरें मीडिया में आई और उसके बाद प्रियंका गांधी वाड्रा ने किस तरीके से इसे फेक न्यूज बताया और उसके बाद केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri ने पूरी पोल पट्टी प्रियंका गांधी की खोलकर रख दी और बताया कि किस तरीके से प्रियंका गांधी और Congress हर वक्त झूठ बोलती है और सोशल मीडिया पर सबके सामने प्रियंका गांधी की भारी बेइज्जती हो गई है। तो आपको बताएं कि केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने ये कहा है कि प्रियंका गांधी की पैरवी के लिए एक बड़े कांग्रेसी नेता ने उन्हें फोन किया था और उन्होंने फोन पर यह कहा कि जिस बंगले में प्रियंका गांधी वाड्रा भी रह रही हैं और उन्होंने कहा था कि एक महीने बाद यानी कि अगस्त में नोटिस मिलने के बाद अगस्त में वो खाली कर देंगी। और इस बंगले को लेकर काफी चर्चा थी क्योंकि जिस तरीके से अवैध रूप से प्रियंका गांधी वाड्रा इतने सालों से उस बंगले में रह रही थी और एसपीजी हटाने के बाद सरकार ने ये कहा जिसके पास एसपीजी नहीं है उसे बंगले में रहने का कोई हक नहीं है और इसीलिए बंगला अब खाली करना पड़ेगा। लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ साथ इस पर राजनीति भी खूब हुई थी और कई सारे ऐसे नेता थे जो इस पर सवाल उठा रहे थे। उस पर आचार्य प्रमोद किस तरीके से बयान दे रहे थे और ये कह रहे थे कि प्रियंका गांधी वाड्रा जो इंदिरा गांधी की पोती है उनसे आपने बंगला छीना है, भगवान आपसे सत्ता छीन लेगी। तो इस तरीके की वो बातें कर रहे थे। काफी बौखलाहट Congress के सामने आई थी, जबकि प्रियंका गांधी वाड्रा का ये कहना था कि मैं एक महीने बाद बंगला खाली कर दूंगी। लेकिन अब इस पर किस तरीके से उनके नेता जुगाड़ लगा रहे हैं ताकि बंगला मिला रहे और, और प्रियंका गांधी वाड्रा जनता के पैसों पर फ्री में ऐश करती रहे। और जब ये खबर मीडिया में आई तो उस पर किस तरीके से प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि ये फेक न्यूज है, मैंने कभी भी सरकार से सिफारिश नहीं किया। और इसके बाद ही प्रियंका गांधी की पूरी पोल पट्टी केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह ने खोल दी। उन्हें 4 जुलाई दोपहर बारह बजकर पांच मिनट पर एक ताकतवर कांग्रेसी नेता का फोन आया था और जिसके बाद केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह ने बताया कि उनसे रिक्वेस्ट की गई कि 35 की लोधी एसेट किसी और Congress सांसद को अलॉट कर दिया जाए ताकि प्रियंका गांधी वाड्रा वहां रह सकें। और साथ में Hardeep Singh Puri ने यह भी लिखा कि हर चीज को सेंसलाइज मत कीजिए, यानी कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने जो उसको फेक न्यूज करार दिया था, जो खबरें सही थी, और इस पर तुरंत प्रियंका गांधी वाड्रा ने सफाई देने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि अगर आपको किसी ने कॉल किया था तो मैं उसकी चिंता के लिए उनका शुक्रिया अदा करती हूँ और आपका भी, लेकिन इससे तथ्य नहीं बदले, मैंने ऐसी कोई रिक्वेस्ट नहीं की और ना ही कर रही हूँ। जैसा कि मैंने कहा मैं 1 अगस्त तक बंगला खाली कर दूंगी। और जिसके बाद Hardeep Singh Puri ने तुरंत पलटवार करते हुए उन्होंने बताया कि जिस नेता ने मुझे कॉल किया था वो नेता Congress में बेहद टॉप पोजीशन पर हैं, वो पॉलिटिकल एडवाइजर जो आपके परिवार की तरफ से बोलते हैं और काम करते हैं। उन्होंने रिक्वेस्ट की तभी हमने 2 महीने का एक्सटेंशन देने का फैसला किया था।
और इसमें जो उन्होंने जिस नेता की बात कही, ये कहा जा रहा है कि अहमद पटेल, क्योंकि sonia gandhi के सलाहकार अहमद पटेल ही माने जाते हैं और कितने करीबी हैं ये सबको पता है। लेकिन इसके बावजूद भी तरीके से प्रियंका गांधी वाड्रा की सबके सामने किरकिरी हुई और किस तरीके से उन्हें शर्मसार होना पड़ा, इससे ये साफ दिखाई दे रहा है कि Congress किस तरीके से झूठ बोलती है और ऐसे नेता भी जुगाड़ करते हैं। और इस पर अगर बात करें तो जनता भी इस पर काफी आक्रोशित है, क्योंकि ऐसे नेता जिनको कोई हक नहीं है, अवैध रूप से ऐसे बंगलों में रहते हैं और जनता के पैसे पर ऐश करते हैं और दूसरी तरफ जनता की भलाई का काम करते हैं। तो इस पर जो लोगों के रिएक्शन आ रहे हैं उस पर आपको बता दें कि एक यूजर ने इस पर लिखा, उन्होंने कहा है कि मैडम प्रियंका गांधी, देश ये जानना चाहता है कि आप अब तक किस अधिकार से सरकारी बंगले में रह रही थी और लेटर मिलने के बाद आप बंगला छोड़ रही हैं तो देश पर कोई एहसान नहीं कर रही क्योंकि आप उसमें अवैध रूप से रह रही थी। लेकिन इसी के साथ आपको बताएं कि स्मृति ईरानी ने भी इस पर चुटकी ले ली और उन्होंने प्रियंका गांधी वाड्रा पर जिस तरीके से वार किया, यह देखा जा सकता है प्रियंका गांधी वाड्रा को दो तरफा झटका लगा। एक तरफ से तो उनका बंगला भी उनसे छिन रहा है और दूसरी तरफ किस तरीके से उनको शर्मसार होना पड़ रहा है, क्योंकि ऐसे नेता जुगाड़ लगाते हैं और उसके बाद जब जनता में ये बातें आती है तो दिखाई देता है कि ऐसे नेता जो अब जनता की भलाई की बात करते हैं और खुद जनता के पैसों पर फ्री में ऐश कर रहे होते हैं। और इसी पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भी तंज कसते हुए कहा कि शक्तिशाली Congress नेता ने Hardeep Singh Puri को इसलिए फोन किया था क्योंकि ये हाई कमांड का ऑर्डर था, यानी कि हाई कमांड यानी sonia gandhi या प्रियंका गांधी वाड्रा का ही इसमें हाथ होगा और इनके कहने के बाद ही उन्होंने फोन किया होगा, ये स्मृति ईरानी ने बताया। और जनता भी यही कह रही है क्योंकि जिस तरीके से वो जुगाड़ लगा रही हैं, क्योंकि प्रियंका गांधी वाड्रा इतने सालों से वहां पर रह रही थी, अगर उनको जनता की फिक्र होती और जन-, जनता के लिए इतना ही अगर काम कर रही होती तो जनता के पैसे पर वो फ्री में ऐश नहीं कर रही होती कि उनको बंगले में रहने का कोई हक नहीं है। और इससे पहले आपको बताएं कि आखिर प्रियंका गांधी वाड्रा को बंगला खाली करने के लिए नोटिस क्यों दिया गया था। गृह मंत्रालय ने इस पर स्पष्ट कर दिया था। उन्होंने बताया था कि प्रियंका गांधी को सीआरपीएफ कवर के साथ जेड प्लस सुरक्षा अखिल भारतीय स्तर पर मुहैया कराई गई है, जिसमें सरकारी आवास के आवंटन या उसे बरकरार रखने का कोई प्रावधान नहीं है और इसीलिए बंगला खाली करने के लिए कहा गया था। लेकिन उसके बाद Congress किस तरीके से बौखलाई थी और प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए ये कह दिया था कि एक महीने के बाद मैं बंगला खाली कर दूंगी, लेकिन उसके बाद किस तरीके से वो जुगाड़ लगा रही थी और इसी जुगाड़ पर जनता किस तरीके से ये कह रही है कि इतने बड़े-बड़े जो नेता हैं वो भी जुगाड़ लगाते हैं और इससे ये दिखाई देता है कि दिन दहाड़े प्रजा के आंख में धूल झोंक रहे हैं और तकनीकी तौर पर कोई विरोध भी नहीं कर सकता, ना कार्रवाई ऐसा जुगाड़ करने की प्रजा को अनुमति नहीं है क्योंकि देश तो नेताओं की पैतृक संपत्ति है। और इस पर सरकार से भी सवाल जनता ये पूछ रही है कि आखिर इतने सालों तक बंगला प्रियंका गांधी वाड्रा को क्यों दिया गया और उस पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई। लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा ने जिस तरीके से उसको फेक न्यूज करार दिया और उसके बाद Hardeep Singh Puri ने पूरी पोल पट्टी खोलकर रखी, ये साफ नजर आ रहा है कि प्रियंका गांधी वाड्रा और पूरी Congress कितनी भ्रष्ट है और जनता के पैसे पर ऐश करना ही जानती है और इसीलिए एक बंगले के लिए इतने बड़े-बड़े जुगाड़ लगा रही है। और इसी पर जनता का ये भी कहना था कि प्रियंका गांधी वाड्रा को इस हक से बंगला चाहिए क्योंकि उनकी नाक उनके दादी से मिलती है। और वहीं पर यह भी कहना था कि जब आपको नोटिस मिल गया था उसके बाद आपको बंगला खाली कर देना चाहिए था। लेकिन जिस तरीके की ये पूरा मामला और इस पर सियासत हो रही है, जाहिर सी बात है कि अभी ये बंगले का मामला ठंडा नहीं पड़ा है और पूरी तरीके से प्रियंका गांधी वाड्रा और Congress इस पर कोशिश कर रही है कि बंगला प्रियंका गांधी वाड्रा को मिला ही रहे। इन्होंने लखनऊ में जाने की बात कही थी, लेकिन Yogi राज में प्रियंका गांधी वाड्रा टिक पाएंगी या नहीं ये बात अलग है। किस तरीके से uttar pradesh की राजनीति है और उस पर वो हस्तक्षेप कर रही हैं। बड़े-बड़े नेताओं की बात करें uttar pradesh में तो जितिन प्रसाद जैसे लोग हैं जिन्हें दरकिनार किया गया और वो भी अब किस तरीके से सचिन पायलट का समर्थन कर रहे हैं। तो ये दिखाई दे रहा है कि अदिति सिंह जैसे होनहार नेता Congress छोड़कर जा रहे हैं और प्रियंका गांधी वाड्रा ने जो कुछ भी राजनीति पिछले दिनों की है uttar pradesh को लेकर, इससे ये साफ है कि प्रियंका गांधी वाड्रा का कुछ भी uttar pradesh में चलने वाला नहीं है, क्योंकि हर मुद्दे पर करारी हार प्रियंका गांधी वाड्रा की है और हर बार वो मुंह की खाई है, क्योंकि Yogi सरकार कोई मौका नहीं छोड़ती है। और इसीलिए ये दिखाई दे रहा है कि आने वाले 2022 के चुनाव में भी प्रियंका गांधी वाड्रा जितना भी जोर लगा लें, लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा के हाथ में uttar pradesh नहीं आने वाला। और प्रियंका गांधी वाड्रा ने सोचा होगा और इसीलिए वो जुगाड़ कर रही हैं ताकि बंगला उनको मिला रहे। प्रियंका गांधी वाड्रा का बंगला खाली करना Congress के लिए बड़ा ही दुखद है, क्योंकि जिन्होंने 70 सालों तक जनता के पैसों और संसाधनों को जमकर लूटा हो, उन्हें सरकारी बंगला खाली करने में पीड़ा होना स्वाभाविक है। सरकारी संपत्ति को तो ये परिवार अपनी पैतृक संपत्ति मानते हैं, क्योंकि इनको लगता है कि भारत, पूरा देश इनकी जायदाद है अपनी, और इसीलिए इस तरीके से जो जनता का पैसा है और पूरे देश में कोई भी प्रॉपर्टी है ये अपना समझते हैं। और जिस तरीके से प्रियंका गांधी वाड्रा के पति देव अगर रॉबर्ट वाड्रा की बात करें तो उनके भी कारनामे सामने आए हैं और किस तरीके से उन्होंने किसानों की जमीन तक नहीं छोड़ी है। एक तरफ वो किसानों की जमीन नहीं छोड़ रहे, दूसरी तरफ प्रियंका गांधी वाड्रा जो गरीब जनता है उसके टैक्स के पैसे से किस तरीके से ऐश कर रही हैं। लेकिन अगर बात करें तो जनता ये भी मांग कर रही है कि प्रियंका गांधी वाड्रा, sonia gandhi और Rahul gandhi को एक ही घर में रहना चाहिए ताकि सिक्योरिटी का भी पैसा बचे और एक ही बंगले में ये रह सके ताकि जनता का पैसा बचे, अगर ये जनता की भलाई चाहते हैं। और जिस तरीके से Congress के इस वक्त हालात हैं, इससे ये साफ नजर आ रहा है कि प्रियंका गांधी वाड्रा को इस वक्त अगर जरूरत है तो मिलजुल कर रहने की, क्योंकि जिस तरीके से congress party बिखर रही है और इनके अपने ही परिवार के लोग अपने ही परिवार को छोड़कर बाहर जा रहे हैं, जब तक ये अपने परिवार को साथ में नहीं लाएंगे ऐसा ही होता रहेगा। इस मुद्दे पर आप भी अपनी राय रख सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे।